ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
ये जो बात चल रही है कि jayant chaudhary का गठबंधन हो रहा है, आपके हिसाब से जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
नहीं, देखो चौधरी जयंत तो मतलब किसान के हित में काम कर रहे और भाजपा ना आज तक कोई काम ऐसा करा ही नहीं किसानों के हित में। जब वे उसमें चले जाएंगे, उस पार्टी में गठबंधन कर देंगे, तो फिर अपने हिसाब से काम नहीं करने के वे।
हम शुरू से जिस परिवार में पैदा हुए, जिस परिवार में आए, तो उस वो परिवार जो है Chaudhary charan singh के साथ रहा है हमेशा। और भाजपा को मतलब हम हमने कभी पसंद किया ही नहीं, उसके काम पसंद करने लायक रहे नहीं। और अब हम ये देखें जो हमारा पसंदीदा है वो ही हमारे बिल्कुल एंटी जा रहा है, तो उसे कोई कैसे पसंद करेगा? फिर आप ही बताओ।
नहीं तो फिर आपको क्या लग रहा है, जयंत जी को फिर ये गठबंधन करना चाहिए भाजपा के साथ?
नहीं नहीं, ये किसानों के हित में भी नहीं है और युवा के हित में भी नहीं है।
नहीं, क्यों? और महिलाओं के हित में नहीं है?
नहीं जी।
भाजपा ने आज तक किसानों के लिए कुछ किया ही नहीं है और RLD तो भाजपा किसानों के साथ ही है और अगर वही उनके साथ चली जाएगी भाजपा के तो फिर तो किसानों के लिए कुछ भी नहीं होगा।
वैसे मुझे लगता नहीं कि जयंत जी ऐसा करेंगे और अपनी ये जो वोटर है इनको भी खोएंगे। बाकी जाना नहीं चाहिए, मेन तो वही है।
बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था कि मैं किसी भी समाज की तरक्की का असली मापदंड ये मानता हूँ कि उस समाज की महिलाओं ने कितनी तरक्की करी है। आज के दौर में जब धीरे-धीरे महिलाएं सार्वजनिक स्तर पर सामने आ रही हैं, सार्वजनिक जगहों में सामने आ रही हैं, चाहे नौकरी हो, चाहे शिक्षा हो, चाहे चाहे खेल कूद में हो, हर जगह महिलाएं आगे आ रही हैं। और आज कोई भी राजनीतिक पार्टी महिलाओं की राय और महिलाओं के मुद्दे उठाए बिना जनता के बीच में नहीं जा सकती है। ये एक देश की नई जागरूकता है और इसीलिए कोई भी बड़ा राजनीतिक निर्णय लेने से पहले हमें लगता है कि महिलाओं की राय लेनी बहुत ज़रूरी है। आज जो पश्चिम यूपी में हर जगह खलबली मची हुई है कि क्या jayant chaudhary भाजपा के साथ गठबंधन करेंगे नहीं करेंगे, इस इस विषय में अभी हम यहाँ की कुछ बागपत ज़िले की महिलाओं से बात करेंगे। जी, आप सबका बहुत बहुत CCA में जुड़ने के लिए आप सबका धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत स्वागत आप सबका। आपसे शुरू करते हैं। माता जी, आपका नाम?
राजवीरी।
राजवीर जी। माता जी यही बताइए, आप आ, मेरे ख्याल से यहाँ तेरह महीने जो किसान आंदोलन चला था, आप उसमें भी जुड़ी थी?
हाँ जी।
थोड़ा सा बताइए उसके बारे में, कैसे जुड़े, क्या क्या किया था?
बस उसमें तो हमने वहाँ गए थे, <clears throat> यहाँ से सब औरतें गई, महिला गई थी। और हाँ जी, ट्रैक्टर ट्रॉली से गए थे।
ट्रैक्टर में निकले थे? हाँ जी।
और जाके वहाँ से यहाँ से कुछ सामान ले गए थे, वो भी दिखाए थे उन्हें। तो बस जा बस जाके वैसे तो हमने कुछ नहीं बोला था, जाके वहाँ से अपना किसान एकता ये इसका ये नारे लगाए थे। और ये लड़की बोल रही थी। हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, आप बोले थे? चलिए, आपसे तो बिल्कुल पूछेंगे, आपने अगर वहाँ पर भाषण भी दिया है।
हाँ जी। हाँ हाँ जी।
तो माँ जी, एक चीज़ बताइए, आप किसान आंदोलन में भी जुड़े हैं, आप ने वहाँ पर किसान एकता के नारे भी लगाए और बड़े सालों के बाद इस बेल्ट में किसान आंदोलन में नारी शक्ति भी और नारी शक्ति के नारे भी लगे और कितनी सारी महिलाएं दिखी भी उस आंदोलन में।
हाँ जी।
तो आपके अब इसमें महिलाओं की राय जाननी तो बहुत ज़रूरी है कि भाजपा के साथ आ, ये जो बात चल रही है कि jayant chaudhary का गठबंधन हो रहा है, आपके हिसाब से जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
नहीं नहीं।
नहीं? क्यों नहीं?
देखो चौधरी जयंत तो मतलब किसान के हित में काम कर रहे और भाजपा ना आज तक कोई काम ऐसा करा ही नहीं किसानों के हित में। जब वे उसमें चले जाएंगे, उस पार्टी में गठबंधन कर देंगे, तो फिर अपने हिसाब से काम नहीं करने के वे।
आपको लगता है भाजपा किसानों के हित में नहीं है?
हाँ नहीं,
लेकिन मोदी जी तो कह रहे थे कि मैं तो वो कर दूंगा, किसानों की आय दुगनी करूंगा।
आज तक आज तक कोई काम करा ही नहीं,
अच्छा, ठीक।
तो आगे कैसे कर देंगे?
आपको लगता है कि ये बहुत खतरनाक गलत है ये?
बहुत गलत हो जाएगा जी।
आपका नाम जी?
सर मेरा नाम योगिता है।
योगिता जी क्या करते हैं?
सर मैं हाउसवाइफ ही हूँ।
हाउसवाइफ हैं, ठीक है।
हाँ जी।
और आप हाउसवाइफ हैं, अपने आप में घर चलाना एक बहुत ही एक बहुत मुश्किलों का सामना उधर भी करना होता है। पिछले सालों में घर के बजट पर जो सिलेंडर के दाम और ये सब हुआ है, तो घर के बजट पर कितना फ़र्क पड़ा है?
सर घर के बजट पे अब आप देख लो, सिलेंडर तो आपने बोला ही है, वो तो डबल ट्रिपल हो ही गया था।
हम्म।
अभी इन्होंने दो तीन महीने पहले जो दो सौ रुपये कम किए हैं, उसके बाद नौ सौ, अभी भी नौ सौ का मिल रहा है। और सर हर चीज़ पे ऐसी ही बढ़ोतरी है, दाल हो, सब्जियां हो या कोई भी घर घरेलू चीज़ है, सब पे ही दाम बढ़े हुए हैं।
तो आप हाउसवाइफ है और मतलब मुझे लगता है हम मर्द अक्सर समझते नहीं हैं कि घर चलाना भी कितनी बड़ी चुनौती का काम होता है। आप एक गृहिणी होने के उसमें आपको क्या लगता है कि jayant chaudhary जी की जो बातचीत चल रही है, या लोग कम से कम कह रहे हैं कि भाजपा से बातचीत चल रही है, मीडिया में आई हैं खबरें, क्या वो गठबंधन होना चाहिए?
सर एक बात तो ये है कि हम शुरू से जिस परिवार में पैदा हुए, जिस परिवार में आए, तो उस वो परिवार जो है Chaudhary charan singh के साथ रहा है हमेशा। और भाजपा को मतलब हम हमने कभी पसंद किया ही नहीं, उसके काम पसंद करने लायक रहे नहीं। और अब हम ये देखें जो हमारा पसंदीदा है वो ही हमारे बिल्कुल एंटी जा रहा है, तो उसे कोई कैसे पसंद करेगा? फिर आप ही बताओ।
तो आप कह रहे हैं कि मतलब भाजपा के साथ कहीं ना कहीं नहीं जाना चाहिए।
तो बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि फिर हम हमें लगेगा कि हमारा तो जिसको हम वोट करते हैं हमारा तो वोट देना ही बेकार है।
हम्म। तो एक चीज़ बताइए कि आप किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे, गए थे इनकी तरह कभी बॉर्डर वगैरह?
नहीं सर, मैं किसान आंदोलन गई तो नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वहाँ जाकर हम उससे जुड़े हैं।
हाँ।
हम अपने दिल, हाँ बिल्कुल सर, हम अपने दिल से उस आंदोलन से जुड़े थे।
यहाँ भी लोग जुड़े थे बिल्कुल। हम्म।
और देखो इतनी एक डेढ़ साल जो भी वो चला है, उसके बाद किसानों की मेहनत भी रंग लाई। और अब अगर हमारी किसान पार्टी है जो जयंत सिंह जी की, अगर वो ही उसके साथ चले जाए जो उसके खिलाफ अन्याय कर रहे थे, तो फिर क्या कहेंगे हम?
उसको कैसे वोट करेंगे?
आप महिलाएं हैं, लेकिन मोदी जी ने तो इतना कहा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आपको नहीं लगता महिलाओं के लिए अच्छा होगा अगर ये जयंत जी उधर चले गए?
नहीं सर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये तो उससे पहले भी था।
हाँ जी।
नहीं कुछ मतलब कुछ खास कदम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे इन्होंने किए हो, कुछ गर्ल्स कॉलेज इन्होंने अलग से खुलवाए हों या बेटी बचाने के लिए कोई अलग से कुछ इन्होंने कदम उठाए हों तो माने।
हाँ।
अब ये नारेबाजी तो ये शुरू से भी है और अब भी चल रही है।
चलिए, ये पीछे नौजवान लड़कियां बैठी हैं, आपका नाम?
रुचिका।
रुचिका, आप क्या करते हैं?
मैं स्टूडेंट भी हूँ, एक सोशल वर्कर भी।
स्टूडेंट भी है और सोशल वर्कर भी। अरे वाह, सोशल वर्क का कहाँ काम करते हैं और क्या करते हैं?
बागपत जिले में मैं महिला मुद्दा और बालिका बाल अधिकार पर काम करती हूँ।
तो आप वोटर हैं अभी?
जी।
वोट बन गया है आपका?
जी।
तो आप सोशल वर्कर भी हैं, स्टूडेंट भी हैं, पढ़ती क्या है?
बीएड कर चुकी।
बीएड कर चुकी, तो टीचर बनना चाहते हैं?
जी।
ठीक है, तो
सपना तो यही था, पर पता नहीं पूरा होगा या नहीं।
तो आप बताइए, अब आप स्टूडेंट हैं, बीएड कर चुके हैं, टीचर बनना चाहती हैं, रोज़गार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो बात करी थी भाजपा ने, तो क्या महिलाओं के लिए कुछ चीज़ें बेहतर हुई हैं, रोज़गार, कम से कम रोज़गार या पढ़ाई, इन चीज़ों को लेकर?
जी नहीं।
क्यों?
अब बीएड करा, अब इन्होंने एक निकाल दिया कि जो प्राइमरी का है सिर्फ वो बीटीसी वाले देंगे एग्जाम और बीएड वाले अपर प्राइमरी का देंगे, अपर का देंगे।
हाँ।
अब भर्ती तो सिर्फ प्राइमरी की आती है ज़्यादा, तो उससे हमें बाहर निकाल दिया।
अच्छा अच्छा, नहीं तो फिर आपको क्या लग रहा है जयंत जी को फिर ये गठबंधन करना चाहिए भाजपा के साथ?
नहीं नहीं, ये किसानों के हित में भी नहीं है और युवा के हित में भी नहीं है।
नहीं? क्यों? और महिलाओं के हित में नहीं है?
नहीं जी।
क्यों नहीं?
जयंत जी जो हमारे चौधरी हैं वो किसानों के हित में है, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स हैं वो किसान हैं और उसी उन्हीं के हिसाब से मतलब हमने पढ़ाई करी।
हाँ।
अब जब वहाँ से आमदनी नहीं होगी तो फिर हम आगे कैसे पढ़ पाएंगे?
तो आप इधर गए थे किसान आंदोलन में, गाजीपुर वगैरह गए थे?
जी गए थे। जी।
क्या अनुभव रहा आपका उधर? कितने दिन गए थे?
दो बार गए।
दो बार गए। वहाँ तो किसान आपने देखा किस तरह से अपनी ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर टेंटों में तेरह महीने वहाँ पर रुके थे और बड़े दिनों के बाद कोई ऐसा आंदोलन हुआ इतना विशाल और उसमें जीत भी मिली। तो क्या आपको लगता है कि उस आंदोलन के बाद, आपको लगता है कि मतलब उस आंदोलन के बाद अगर जयंत जी वहाँ गठबंधन कर गए तो उसका क्या असर रहेगा?
ठीक नहीं होगा वो, अगर जयंत जी गठबंधन करते हैं BJP के साथ तो वो ठीक नहीं होगा।
हाँ, ठीक नहीं होगा।
हाँ, क्योंकि तेरह महीने जो किसान वहाँ रहे, सर्दियों में ठंड भी लगी उन्हें, वो रोते हुए भी मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हुए।
चलिए, मैं अब लोगों से एक और भी सवाल पूछूंगा अब कि जयंत जी ने एक और आंदोलन का भी समर्थन किया था दिल्ली के सरहद, दिल्ली के जंतर मंतर पर ही हमारी कुछ महिला खिलाड़ी अपने ऊपर जो यौन हिंसा और यौन शोषण के खिलाफ वो आवाज़ बुलंद करी उन्होंने और एक बहुत एक प्रेरणादायक उन्होंने एक आंदोलन किया। मतलब I think और महिलाओं को भी प्रेरणा शायद मिली कि भाई इस तरह की घटनाएं हम नहीं झेलेंगे।
उस आंदोलन का भी जयंत जी ने समर्थन किया और वो तो उनको तो अभी तक सस्पेंड भी नहीं किया पार्टी से, जिनके ऊपर इल्ज़ाम था बृजभूषण जी का। तो उस आंदोलन के बाद उसके बारे में थोड़ा सा बताएं, और आ, उस आंदोलन के बाद क्या जयंत जी उधर जाना चाहिए कि नहीं?
एक तरफ तो ये कह रहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और एक तरफ बेटी पर अन्याय हो रहा, उसके खिलाफ ये कुछ कर भी नहीं रहे।
हाँ जी, हाँ जी, इसकी बात, हाँ
आज जो पहलवानों,
साक्षी मलिक की बात कर रही हूँ मैं।
हाँ जी,
हाँ, जब उनके साथ इतना मतलब उन, उन पर एक वैसा आरोप लगाया उन्होंने
जो भी पहलवान इल्ज़ाम लगा रहे थे।
हाँ।
और उनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं करी BJP ने, तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कहाँ रह गया?
हाँ जी, हम्म,
अब बेटी पढ़ के कुछ करेंगी आगे चल उन, और उनके साथ ऐसे ऐसे काम होंगे और कोई उनके खिलाफ कोई कोई कार्रवाई भी नहीं करेगा और वे ऐसे ही घूम रहे।
आप क्या कह रहे थे?
सर मैं यही कह रही थी कि जो साक्षी मलिक या और भी पहलवान उनके साथ आए थे, देखो उनका हुआ तो नहीं कुछ भी, क्योंकि वो लोग उसमें इतना जुड़ नहीं पाए या जो भी रहा। तो इन्होंने ये बोलते तो हैं कि बेटियों को आगे बढ़ाओ, बेटियों की, बेटियां सुरक्षित कहाँ हैं? बेटियों को बाहर भेजने में हम इतना डरते हैं, तो कहाँ बेटियां सुरक्षित हैं? क्या किया है इन्होंने बेटियों के लिए? और वो ये बोलते हैं कि हम महिलाएं इतनी सुरक्षित हैं कि रात को अकेली आ जा सकती हैं।
हाँ, ये तो बहुत कहती है भाजपा यूपी के बारे में,
अब चोरी भी नहीं है सर, चोरी के केसेस तो मुझे लगता है और ज़्यादा बड़े हैं।
उन्होंने मेडल भी उल्टी वापस कर दी, जब भी इन्हें शर्म नहीं आई।
मेडल जो वापस किए।
हाँ हाँ, और जब भी ना शर्म नहीं आई है कि भाई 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 इतना बड़ा काम कर दिया और अब तो तुम कुछ शर्मा जाओ, और जब भी वे ऐसे ही घूम रहे।
आप बताइए, ये आंदोलन, आप जो पहलवानों का आंदोलन हुआ था, महिला पहलवानों का, उसमें फिर जयंत जी अगर उस तरफ चले गए तो आपको कैसा लगेगा उसके बाद?
तो भी हमें अच्छा नहीं लगेगा। मतलब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यही है, सिर्फ कहावत ही रह गई कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, लेकिन उसके लिए कुछ ना वहाँ पे इतनी मतलब पहलवान थे, युवा पहलवान थे, लड़कियाँ भी थी, लड़के भी थे।
हाँ जी, ठीक। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम काव्या है।
काव्या। तो मैंने सुना आप किसान आंदोलन में गए थे और आपने भाषण भी दिया था, मैंने सुना है।
हम्म। हम्म, दिया था।
क्या क्या बोला था भाषण में?
मैंने यही बोला था कि मैं कश, किसान परिवार से हूँ, मैं इन भाजपा के ख़िलाफ़ हूँ और इन रूल्स के भी ख़िलाफ़ हूँ जिसके लिए आंदोलन हो रहा है, ये सब बोला था।
तो काव्या, आप तो अभी आपका वोट तो बना नहीं होगा, कौन सी क्लास में हो?
मैं फिफ्थ क्लास में हूँ।
फिफ्थ क्लास में, ठीक है। लेकिन आपकी उम्र का जब मैं था, मेरी तो इतनी अच्छी समझदारी भी नहीं थी और इतनी राय भी नहीं थी। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है आपकी बातें सुन के। तो अब आपकी अगर एक राजनीतिक सामाजिक राय बनी रही है इतनी गहरी, तो मुझे ये बताइए, jayant chaudhary जी अगर गए भाजपा के साथ तो आपको कैसा लगेगा?
मतलब मुझे इतना तो पता नहीं है, लेकिन जो मैंने अपने परिवार से और आसपास से सुना है, समझा है, तो वो तो उनको तो बुरा ही लगेगा, मतलब हमें भी बुरा ही लगेगा।
आपको बुरा लगेगा। क्या सुना है आपने घर से, परिवार से, कि आपको लगता है कि भाजपा के साथ नहीं जाना चाहिए?
अ, क्योंकि भाजपा किसानों के लिए कोई काम नहीं करती। वो भाजपा ने आज तक किसानों के लिए कुछ किया ही नहीं है और RLD तो भाजपा किसानों के साथ ही है, और अगर वही उनके साथ चली जाएगी भाजपा के तो फिर तो किसानों के लिए कुछ भी नहीं होगा।
शुक्रिया काव्या, ये आपने बहुत इम्पोर्टेंट बात करी, लेकिन मैं अब आपसे और आपकी बातें सुनकर लगता है कि चलिए हमारा भविष्य सुरक्षित है। आखिरी में मैं एक सवाल आपसे पूछूंगा कि अगर जयंत जी अंत में चले ही जाते हैं भाजपा के साथ, मान लीजिए भाजपा के साथ चले जाते हैं, तो आप लोग क्या फिर भी जयंत जी के साथ रहेंगे या विकल्प तलाशेंगे चुनाव में?
सर उसके लिए भी हमने हम तैयार ही नहीं है सर उसके लिए, हमें खुद नहीं पता उसके बाद हम करेंगे क्या।
कि हमारे तो ये ये मन करे कि अपने घर बैठ जा बस, वोट करने ना जा।
नहीं वोट वोट तो डालनी चाहिए।
अच्छा चलिए, आप घर बैठ जाएंगे,
खैर
मुझे तो हाँ, मुझे तो ऐसा लगा है।
आप कह रहे हैं आप, ठीक
हाँ।
सर, वोट तो देखिए डालनी चाहिए कहीं ना कहीं, ऐसा तो नहीं है, ये तो फिर दूसरी पार्टी को बढ़ावा ही देना हुआ कि हम घर बैठ गए।
ठीक है।
लेकिन हाँ ये अभी तय नहीं है। वैसे मुझे लगता नहीं कि जयंत जी ऐसा करेंगे और अपनी ये जो वोटर है इनको भी खोएंगे। बाकी जाना नहीं चाहिए, मेन तो वही है।
काव्या, आपका तो वोट अभी बना नहीं है तो मैं आपसे नहीं पूछूंगा, आप बताइए, आपका तो वोट बन चुका है, क्या करेंगे आप? अगर जो चले गए तो आप फिर भी जयंत जी के साथ रहेंगे या फिर आप विकल्प तलाशेंगे या घर बैठेंगे?
विकल्प तलाशेंगे, जयंत जी के साथ नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे, ठीक है। उम्मीद है देश की महिलाओं की और बागपत ज़िला जो कि RLD का गढ़ माना गया है, उम्मीद है वहाँ की महिलाओं की आवाज़ लीडरों तक पहुँचे, जयंत जी तक पहुँचे और सुने वो कि यहाँ की महिलाएं इस गठबंधन के बारे में क्या राय रखती हैं। CCA के साथ जुड़े रहे, पश्चिम यूपी की खबरें आप तक आती रहेंगी। धन्यवाद।